नमस्कार दोस्तों, VP student corner में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Cell and Battery के बारे में। देखिए दोस्तों, ये बहुत ही छोटा और बहुत ही सिंपल चैप्टर है। इसका मैक्सिमम पोर्शन जो हम लोग पढ़ेंगे इसका थ्योरी है और इसमें न्यूमेरिकल बस एक दो है, वो भी जो Battery के कनेक्शन वगैरह है उससे रिलेटेड है, ठीक है ना, वो भी बहुत सिंपल है। देखिए अगर हम लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये चैप्टर छोटा बहुत है, लेकिन इसे किसी भी जेई के एग्जाम में, चाहे I T, I T I का एग्जाम हो या फिर जेई का एग्जाम हो, दो क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, मिनिमम दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैक्सिमम बच्चों को मैंने देखा क्या है कि ये चैप्टर थोड़ा बहुत थ्योरी होने की वजह से, ठीक है ना, इक्वेशन वगैरह होने की वजह से वो लोग छोड़ देते हैं, लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। और मैंने ये भी देखा है या तो छोड़ देते हैं और लास्ट में पढ़ते हैं, पढ़ते क्या है रात में, लास्ट में रटने लगते हैं और बोलते भी हैं मुझसे काफ़ी बच्चे बोलना है कि सर ये चैप्टर मुझे समझ नहीं आता है। तो देखिए आप लोगों को रटना नहीं है और भूलना भी नहीं है, मिक्सअप नहीं करना है। देखिए मैं जो आपको बताऊँगा, ठीक है ना, बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत ही आसान तरीके से आपको पढ़ाएंगे और बस आपको साथ में Notes बनाते चलना है, ठीक है ना। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए Cell की बात करें तो सबसे पहले Cell क्या होता है। देखिए Cell एक ऐसा सोर्स होता है जो Battery के इलेक्ट्रोलाइट की केमिकल एनर्जी को डीसी की इलेक्ट्रिकल एनर्जी में ट्रांसफॉर्म करती है। दूसरे शब्दों में हम लोग अगर कहें तो Cell एक ऐसा डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिक, सॉरी, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के रूप में स्टोर करता है, ठीक। और देखिए Cell का ये दोस्तों ये हमने सिंबल ड्रॉ किया है, Cell का ये सिंबल है, ठीक है ना। ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल हो गया और ये इसका निगेटिव टर्मिनल हो गया। ये एक यूनिट का है। देखिए जो हम लोग घरों में Cell यूज करते हैं, जैसे टार्च का जो Cell होता है ना डेढ़ वोल्ट की, जो हम लोग रिमोट वगैरह में यूज करते हैं, ठीक है ना, तो उसकी अगर हम रेटिंग की बात करें तो दोस्तों उसकी जो रेटिंग होती है वह डेढ़ वोल्ट का होता है और करंट रेटिंग की बात करें तो वह एक बटे आठ एम्पियर का होता है, ठीक है ना। देखिए देखिए हमने यहाँ पे एक Cell बनाया हुआ है, ठीक, ये यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक, और ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल होता है और ये इसका निगेटिव टर्मिनल। पॉजिटिव टर्मिनल को हम लोग कैथोड एनोड कहते हैं और निगेटिव टर्मिनल को हम लोग कैथोड कहते हैं, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रोड दो प्रकार का होता है, ठीक है ना। जो इलेक्ट्रोड होता है दोस्तों वह दो प्रकार का होता है। एक हो गया हम लोगों का एनोड जिसे हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल से शो करते हैं, और दूसरा हो गया कैथोड जिसे हम लोग निगेटिव टर्मिनल से शो करते हैं, ठीक है ना। देखिए अब हम लोग इस Cell के माध्यम से एक लोड लगाते हैं, ठीक, ये इस तरीके से कुछ, ठीक। देखिए अब होता क्या है, जब लोड लगा दिए, ये भी हो गया हम लोगों का, ये लोड हो गया। अभी हम लोग आगे बात करेंगे, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। देखिए जब Cell को हम लोग लोड लगाते हैं तो जिस इलेक्ट्रोड से करंट बाहर की ओर निकलती है, मतलब यहाँ से जिस इलेक्ट्रोड से करंट बाहर की ओर निकलती है उसे हम लोग एनोड कहते हैं और उसे हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल से शो करते हैं, ठीक है ना। और इसी प्रकार से जब हम लोग Cell को डिस्चार्ज करते हैं, मतलब जिस इलेक्ट्रोड से करंट Cell के अंदर प्रवेश करती है उसे हम लोग कैथोड इलेक्ट्रोड कहते हैं और इसे हम लोग निगेटिव टर्मिनल से शो करते हैं। देखिए एक बार डीएमआरसी के पेपर में पूछा गया था, आ, दो बार पूछा गया है, मैंने डिप्लोमा मतलब जेई का भी पेपर में आया था और आईटीआई का कोई एग्जाम था उसमें भी आया था, मॉडल पेपर देख रहा था मैं।
तो उसमें पूछा था कि एनोड और कैथोड, ये जो दोनों इलेक्ट्रोड होते हैं क्या होता है, मतलब किससे करंट निकलती है और किसमें करंट जाती है। तो आप लोगों को बस ये ध्यान देना है, एक बार फिर से बोल देता हूँ, एनोड वह इलेक्ट्रोड होता है जिसके माध्यम से जो धारा है इलेक्ट्रोलाइट में जाती है। ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे सारे इलेक्ट्रोलाइट भरे होते हैं। अभी हम लोग बात करेंगे कि ये इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, ठीक है ना। तो देखिए एनोड क्या होता है दोस्तों, वह इलेक्ट्रोड जिसके माध्यम से करंट इलेक्ट्रोलाइट में जाती है, मतलब जिस टर्मिनल से करंट बाहर की ओर निकलती है। और कैथोड क्या होता है कि वह इलेक्ट्रोड जिसके माध्यम से करंट Battery को जाती है, ठीक है ना। तो अब ये इतना हो गया Cell के बारे में नॉर्मली जो मतलब उसका जो वर्किंग प्रोसेस होता है, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे क्या इलेक्ट्रोलाइट के बारे में, जो हमने अभी आपको बताया, ठीक है ना। देखिए इलेक्ट्रोलाइट, देखिए हो सकता है बहुत सारे बच्चों को, मतलब बच्चों ने मुझसे कहा है कि सर आप थोड़ा हिंदी में बता दिया करिए, तो हिंदी में लिखना मतलब सब कुछ सेम ही होता है यार। हाँ मैं ऐसा भी नहीं लिखता हूँ, थोड़ी मेरी राइटिंग नहीं समझ में आए तो मैं बोल देता हूँ, उसे आप लोग आवाज़ से समझ आइएगा, ठीक है ना। देखिए अब इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट जो होता है रासायनिक पदार्थों का एक घोल होता है, केमिकल मटेरियल्स का एक लिक्विड होता है जिसमें धारा प्रवाहित करने पर वह रासायनिक अपघटन हो जाता है, उसमें मतलब केमिकल डिकम्पोजिशन हो जाता है। मतलब जो इलेक्ट्रोलाइट होता है उसका विभिन्न आयनों में टूट जाता है। होता क्या है देखो, इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है ना, और ये क्या है, केमिकल मटेरियल्स का एक लिक्विड होता है, ठीक। अब जब हम इसमें करंट फ्लो करते हैं तो यह विभिन्न आयनों में टूट जाता है, आयंस में मतलब टूट जाता है, ठीक है ना। अब ये आयंस जो होते हैं वह पॉजिटिव आयंस होता है और निगेटिव आयंस भी होता है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इलेक्ट्रोलाइट में करंट किस तरीके से फ्लो होता है, कई ऑप्शन दिए थे, तो उसमें एक ऑप्शन होगा कि पॉजिटिव और निगेटिव आयंस के फ्लो होने की वजह से, आपस में टूटने की वजह से इलेक्ट्रोलाइट में करंट फ्लो होता है, ठीक है ना। अब देखिए इसके हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में जान लेते हैं इलेक्ट्रोलाइट के। देखिए सबसे पहले अगर इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करें तो इसका जो नेचर होता है वह अकार्बनिक होता है। इलेक्ट्रोलाइट, ये पूछा गया क्वेश्चन है सर, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ छोटी छोटी चीज़ें, ठीक है ना। इलेक्ट्रोलाइट अकार्बनिक होता है और इसका नेचर में यह कंडक्टिव होता है। देखिए अब कंडक्टिव कैसे होता है, जब हम लोग इलेक्ट्रोलाइट में करंट फ्लो करेंगे तो यह आयंस में टूट जाता है। जब आयंस में टूट रहा है तो इसका मतलब हम लोग जानते हैं कि वह कंडक्टिव होगा तभी आयंस में टूटेगा, ठीक है ना। देखिए दोस्तों अब जो इलेक्ट्रोलाइट है इसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, टेम्परेचर कोफिशिएंट वह निगेटिव होता है। क्या होता है, निगेटिव होता है। ये ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा गया है सभी एग्जामों में, ठीक है ना। अब टेम्परेचर कोफिशिएंट निगेटिव होने का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जब इलेक्ट्रोलाइट का टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसका जो रेजिस्टेंस होगा या इंटरनल रेजिस्टेंस होगा वह घटेगा, ठीक है ना। ये आपको बातें ध्यान रखनी है। इसमें भी दो कंडीशन होते हैं, मतलब दो बातें होती हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए पहली बार क्या है कि जब Cell डिस्चार्ज होगा, ठीक है ना, जब Cell डिस्चार्ज होता है तो उस समय इलेक्ट्रोलाइट का जो रेजिस्टेंस है वह बढ़ेगा, क्योंकि जब Cell डिस्चार्ज होता है तो उसका टेम्परेचर क्या होता है, ये टेम्परेचर घटता है। ये आप लोग ध्यान दिएगा, ये पूछा गया क्वेश्चन है कि जब Cell या Battery डिस्चार्ज होती है तो उसका टेम्परेचर पर क्या प्रभाव पड़ता है, उसका टेम्परेचर घटता है, ठीक है ना। हम लोग जानते हैं कि जब टेम्परेचर घटेगा तो मतलब उसका रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, बढ़ेगा। और दूसरे कंडीशन में अगर हम लोग चार्जिंग की बात करें, जब बैट Cell चार्ज होती है तो उस समय जो इलेक्ट्रोलाइट होता है उसका जो टेम्परेचर होता है उसका टेम्परेचर उस समय बढ़ता है, ठीक है ना। और जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो उस समय उसका रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, घटेगा। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा, ये सब पूछी गई चीज़ें हैं, ठीक। देखिए ये तो हो गया अब इलेक्ट्रोलाइट के बारे में। सबसे पहले हम लोगों ने इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ा, उसके बाद फिर इलेक्ट्रोलाइट के बारे में पढ़ा। अब हम लोग बात करेंगे इंटरनल रेजिस्टेंस के बारे में, जिसे हम लोग आंतरिक प्रतिरोध भी कहते हैं हिंदी में, ठीक है ना, आंतरिक प्रतिरोध। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था एक बार एग्जाम में, और ये डीएमआरसी के मेट्रो के एग्जाम में ही पूछा गया है कि Cell के इंटरनल रेजिस्टेंस में कौन-कौन से कंपोनेंट शामिल होते हैं। Cell के इंटरनल रेजिस्टेंस में कौन-कौन से कंपोनेंट शामिल होते हैं। तो देखिए इसमें दो कंपोनेंट शामिल होते हैं, एक इलेक्ट्रोड और दूसरा इलेक्ट्रोलाइट। पहला क्या हो गया दोस्तों, इलेक्ट्रोड, और दूसरा क्या हो गया, इलेक्ट्रोलाइट, ठीक। देखिए अब इलेक्ट्रोड का अगर रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो उसमें मतलब Cell के इंटरनल रेजिस्टेंस में इलेक्ट्रोड का रेजिस्टेंस आएगा, ठीक, और इलेक्ट्रोलाइट का रेजिस्टेंस आएगा, ठीक है ना। अब जो इलेक्ट्रोड का रेजिस्टेंस होता है दोस्तों वह कांस्टेंट होता है, ठीक है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। और जो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोलाइट का रेजिस्टेंस होता है वह वेरिएबल होता है। अब वेरिएबल कैसे होता है हमने अभी अभी आपको बताया, ऊपर अभी ये यहाँ पे आपको बताया था कि जब Cell डिस्चार्ज होता है तो उस समय उसका टेम्परेचर घट जाता है। टेम्परेचर घटने की वजह से जो इलेक्ट्रोलाइट का इंटरनल रेजिस्टेंस है वह बढ़ जाता है। डिस्चार्जिंग कंडीशन में टेम्परेचर घट जाएगा तो रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, बढ़ जाता है, ठीक है ना। और अगर हम लोग वहीं चार्जिंग कंडीशन की बात करें तो वहाँ पे टेम्परेचर क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो उस समय रेजिस्टेंस उसका क्या होगा, घट जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, इस वजह से आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। देखिए अब हम लोग आते हैं अपने मेन पॉइंट पे, जो टॉपिक है यहाँ पे Cell, कि यहाँ पे जो Cell है ना, कि Cell के टाइप के बारे में, कि Cell कितना प्रकार का होता है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों Cell दो प्रकार का होता है। पहला हो गया आपका, चार्ट ही बना देते हैं, एक होता है आपका Primary cell और दूसरा होता है आपका Secondary cell.
ठीक, देखिए Primary cell को हम लोग प्राथमिक Cell बोलते हैं, Secondary cell को हम लोग द्वितीयक Cell बोलते हैं, ठीक है ना। अब ये दोनों Cell होते क्या हैं उसके बारे में बात करेंगे। देखिए वह Cell, हम लोग Primary cell के बारे में बात कर रहे हैं कि वह Cell जो एक बार डिस्चार्ज हो जाने के बाद पुनः चार्ज नहीं होता है उसे हम लोग Primary cell कहते हैं। जैसे हम लोग जो घर में छोटी मतलब डेढ़ वोल्ट वाली चार्ज की Battery यूज करते हैं, टार्च रिमोट वगैरह की, तो एक बार उसे चार्ज कर लिए तो दोबारा तो चार्ज होता नहीं है, डिस्चार्ज हो जाता है, ठीक है ना। तो उसी Cell को हम लोग Primary cell कहते हैं। मतलब यह री नॉन रिचार्जेबल Cell होता है, इसे हम लोग नॉन रिचार्जेबल Cell भी कहते हैं, ठीक है ना। और इस Cell का जो एक्शन होता है, या इसे हम लोग रिवर्सिबल इरिवर्सिबल Cell भी कहते हैं। रिवर्सिबल Cell को हम लोग अनुत्क्रमणीय Cell कहते हैं, ठीक है ना। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए हालांकि ऐसा बहुत कम ही बार होता है कि इसका इलेक्ट्रोलाइट चेंज करके इसे कुछ समय के लिए फिर से यूज कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन ऐसा होता नहीं है मैक्सिमम, मतलब 95% ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। देखिए अब प्राइमरी सेलों से बनी Battery को हम लोग प्राइमरी Battery कहते हैं। अभी हम लोग Battery के बारे में भी बात करेंगे, ठीक। अब हम लोग आते हैं Secondary cell के ऊपर, ठीक है ना। देखिए वह Cell जो एक बार डिस्चार्ज होने पर दोबारा हम लोग उसे चार्ज कर सकते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, Secondary cell. मतलब ये रिचार्ज जब हम लोग कर सकते हैं तो वह दोस्तों Secondary cell कहलाता है। और इस Cell को हम रिवर्सिबल Cell भी कहते हैं, मतलब उत्क्रमणीय Cell, रिचार्जेबल होता है ये, ठीक है ना। अब देखिए इन्हें स्टोरेज Cell या एक्यूमुलेटर Cell भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो देखिए इन्हें क्या होता है, स्टोरेज Cell भी कहते हैं, इलेक्ट्रोलाइट इसमें स्टोर होता है, दोबारा हम लोग इसे रीयूज कर सकते हैं, ठीक है ना। या एक्यूमुलेटर भी कहते हैं। ये एक्यूमुलेटर वाला जो चीज़ है ये पूछा गया है कि एक्यूमुलेटर किसे कहते हैं, तो एक्यूमुलेटर हम लोग Secondary cell को कहते हैं, ठीक है ना। और ये शायद UPPCL के या फिर यूपीआरवीएनएल के एग्जाम में पूछा गया था एक्यूमुलेटर के बारे में। और देखिए अब जिस प्रकार से Primary cell से बनी Battery को हम लोग प्राइमरी Battery कहते हैं, उसी प्रकार से Secondary cell से बनी Battery को हम लोग सेकेंडरी Battery कहते हैं, ठीक। देखिए अब इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानते हैं जो कि एग्जाम में मैक्सिमम पूछा गया है। देखिए दो ही पॉइंट हैं। Cell का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वह Secondary cell का, ठीक है ना, Secondary cell का इंटरनल रेजिस्टेंस जो होता है वह बहुत कम होता है, लो होता है, ठीक। और जो इसका Secondary cell का ईएमएफ होता है वह ऑल टाइम सेम होता है, मतलब सभी समय समान ही होता है, ऑल टाइम same, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि Secondary Cell का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वह कम होता है और कम के बहुत कम होता है, और जो इसका ईएमएफ होता है वह ऑल टाइम सेम होता है, मतलब सभी समय समान होता है, ठीक है ना। अब देखिए, अब Secondary Cell के यूज कहाँ हैं, इसके एप्लीकेशन क्या क्या हैं, हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, Secondary Cell का हम लोग यूज करते हैं ट्रेन में लाइटिंग वगैरह के लिए। जो हम लोग रेलगाड़ियों में जाते हैं, ट्रेन वगैरह में जो लाइटिंग व्यवस्था होती है उसमें Secondary Cell यूज होता है, ठीक है ना। और रेलवे की एयर कंडीशनिंग में यूज होता है, रेडियो और टेलीफोन यूज होता है, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में भी यूज होता है। और ऑटोमोबाइल सेक्टर में भी बात करें तो जैसे गाड़ियों की लाइटिंग वगैरह में और सेल्फ स्टार्टिंग के लिए यूज होता है। जैसे हम लोग बाइक वगैरह यूज करते हैं तो स्टार्टर बटन दबा देते हैं, ऑटोमेटिक जो बाइक स्टार्ट हो जाती है तो उसमें जो Battery यूज होती है हम लोग बाइक्स वगैरह में, तो ये Secondary Cell यूज होती है। लेड एसिड होता है उसमें, बात करेंगे आगे, ठीक है ना। देखिए, ये तो हो गया Cell के टाइप के बारे में, मेन टाइप, एक Primary cell होता है, दूसरा Secondary Cell होता है। दोस्तों अब हम लोग बात करें कि डिफरेंट टाइप ऑफ Cell, मतलब Primary cell कितने प्रकार का होता है और Secondary Cell कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। तो देखिए, अगर हम लोग Cell के बारे में बात करें और उसके हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ Cell के बारे में बात करें तो जैसा कि अभी हमने आपको बताया Primary cell और Secondary Cell होता है, ठीक है ना। ये मैं तो कहूँगा आप लोग Notes शायद स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर आराम से यही देख के लिख लीजिएगा, ठीक है ना। ये मैं फिट कर देता हूँ कैमरे के ठीक सामने, ये Cell हो गया, आप लोग इतना देख लीजिएगा। मैं कहूँगा इसका आप लोग ये कहाँ से आ गया, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है ना, इतना। देखिए अब शुरू करते हैं। देखिए Primary cell के बारे में बात करें तो ये विभिन्न प्रकार के Primary cell हैं, Leclanche cell, Bunsen cell, voltaic cell, Daniell cell, mercury cell जिसे हम लोग बटन Cell भी कहते हैं, ड्राई Cell जिसे हम लोग शुष्क Cell भी कहते हैं, और ये मैक्सिमम एग्जाम में पूछा जाता है शुष्क Cell के बारे में, ग्रेविटी Cell, क्लार्क Cell और वेस्टर्न Cell, ठीक है ना। देखिए ये मैंने इसलिए यहाँ पे लिख दिया है, कभी कभी पूछ ही लेता है कि मतलब चार प्रकार के Cell दिए रहेंगे, पूछ लेगा कौन सा इसमें Primary cell नहीं है, ठीक है ना, या पूछ लेगा कौन सा इसमें Secondary Cell नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया। ये Primary cell के भी डिफरेंट टाइप हो गए। अब हम लोग Secondary Cell के बारे में बात करें, ठीक है ना। तो देखिए Secondary Cell भी दो प्रकार का होता है। पहला क्या होता है दोस्तों, एसिडिक स्टोरेज टाइप का होता है और दूसरा एल्कलाइन स्टोरेज टाइप का होता है। एसिडिक और एल्कलाइन मतलब जिसे हम लोग अम्लीय Cell कहते हैं और एल्कलाइन Cell को हम लोग क्षारीय Cell कहते हैं। अब एसिडिक Cell क्या होता है, वह Cell जिसमें एसिड को इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है ना, उसे हम लोग एसिडिक स्टोरेज Cell कहते हैं या एसिडिक Cell ही कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिए, अब इसका एग्जाम्पल क्या है, लेड सल्फ्यूरिक टाइप का Cell, जिसे लेड सल्फ्यूरिक मतलब इसके हम लोग P B H two S O four cell भी बोलते हैं जिसे, ठीक। अब एल्कलाइन Cell क्या होता है, देखिए वह Cell जिसमें क्षार को इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज किया जाता है। यहाँ पे एसिड को इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज किए थे और यहाँ पे क्षार को इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है ना, उसे हम लोग एल्कलाइन स्टोरेज Cell कहते हैं। ठीक, देखिए अब इसका एग्जाम्पल क्या क्या है, निकिल आयरन Cell जिसे हम लोग एडिशन Cell भी कहते हैं, ठीक है ना। और दूसरा Cell क्या टाइप हो गया इसका, निकिल कैडमियम Cell. ये पूछे जाते हैं कि कौन सा एसिडिक Cell है और कौन सा एल्कलाइन Cell है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा एसिडिक सिर्फ एक ही है, लेड सल्फ्यूरिक Cell, और एल्कलाइन दो है, निकिल आयरन और निकिल कैडमियम, ठीक है ना। और निकिल आयरन Cell को हम लोग एडिशन Cell कहते हैं, इतना आपको ध्यान देना है। देखिए अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा एसिडिक स्टोरेज Cell के बारे में। तो एसिडिक स्टोरेज Cell दोस्तों दो प्रकार का होता है। पहला होता है फ्लडेड लेड एसिड Cell और दूसरा होता है sealed lead acid cell. Flooded lead acid cell जो होता है वह इंडस्ट्रियल यूज में यूज होता है, ठीक है ना, औद्योगिक क्षेत्रों में। और वहीं अगर हम लोग सील्ड लेड एसिड Cell की बात करें दोस्तों तो यह इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में मैक्सिमम यूज होता है। ठीक, देखिए अब इसके बाद जो हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हो सकता है कि शायद छोड़िए उन बातों को। देखिए अब इसके बाद जो हम लोग चार्ट आपको बताएंगे, अब हर एक Cell का ये जितना आप लोगों ने पढ़ा यहाँ यहाँ इन सब के दोस्तों प्रॉपर्टी के बारे में और कैरेक्टरिस्टिक के बारे में और इसके वोल्टेज के बारे में, मतलब इन सब Cell के बारे में मैं एक बार फिर से रख दे रहा हूँ, जिसे स्क्रीनशॉट लेना हो आप लोग ले लीजिएगा, ठीक है ना। इन Cell से रिगार्डिंग जितने भी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं उन सबको मैंने कंबाइन करके आपको बताऊंगा, एक चार्ट बनाया है और उसे भी आप लोग सेम टू सेम उसी तरीके से चार्ट बनाइएगा, ठीक है ना। देखिए ये Cell है, सबसे पहले हम लोगों ने इस तरफ Cell को लिख लिया। अब इसका एनोड क्या होता है, मतलब जो दोनों इलेक्ट्रोड हैं एनोड और कैथोड में, कौन सा एनोड में किस कौन सा मटेरियल यूज होता है, कैथोड पर कौन सा मटेरियल यूज होता है, उन सब के बारे में बात किया है हमने। और इसमें हर एक Cell का इलेक्ट्रोलाइट कौन सा होता है होता है वो हमने बताया यहाँ पे। ईएमएफ हर एक Cell का क्या होता है और उसकी एप्लीकेशन क्या है और उसके रिगार्डिंग विभिन्न प्रकार की बातें क्या हैं जो कि एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, वो हमने बताया है, ठीक है ना। देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे Primary cell के बारे में बात करेंगे। तो देखिए वोल्टेइक Cell, जिसे हम लोग वोल्टी Cell भी कहते हैं, ठीक है ना। तो वोल्टेइक Cell का जो एनोड का मतलब जो इलेक्ट्रोड है, एनोड है दोस्तों वो कॉपर का बना होता है और कैथोड जिंक का बना होता है, ठीक है ना। और इसमें जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वह H two S O four sulphuric अम्ल होता है, ठीक है ना। और इसका जो ई एम एफ पर Cell जो होता है वह एक वोल्ट होता है। और यह कहाँ यूज होता है दोस्तों, खासतौर से प्रयोगशालाओं में, लेबोरेटरी वगैरह में यूज होता है, ठीक। और देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एनोड, कैथोड, इलेक्ट्रोलाइट, ईएमएफ और एप्लीकेशन तो कम ही पूछा जाता है, लेकिन ये तीन चीज़ें जो हैं एक दो तीन चार, ये मैक्सिमम पूछा जाता है। और हम बताएंगे अभी कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा पूछा गया है, तो इसे आप लोग याद रखिएगा, पढ़िएगा, ठीक है ना। और वहीं अगर हम लोग डेनियल Cell के बारे में बात करें तो देखिए डेनियल Cell दोस्तों इसका जो एनोड होता है वह कॉपर का होता है, कैथोड जो होता है वह जिंक का बना होता है। और हम लोग इसके अगर इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो यह कॉपर सल्फेट होता है। और कॉपर सल्फेट किसमें होता है दोस्तों? यह कॉपर के पार्ट में होता है, ठीक है ना। ये आईटीआई का क्वेश्चन है, कॉपर पार्ट में, किसमें? कॉपर पार्ट में, ठीक। और देखिए इसका ईएमएफ जो होता है वह दोस्तों एक दशमलव जीरो आठ वोल्ट होता है, ठीक। अब यह यूज कहाँ से किया जाता है? यह भी लेबोरेटरी में यूज किया जाता है या जहाँ पे कंटिन्यूस करंट की जरूरत हो वहाँ पे यूज किया जाता है। यह क्वेश्चन पूछा गया है कि डेनियल Cell का यूज कहाँ किया जाता है? कंटिन्यूस करंट में, ठीक। देखिए अब अगला आता है दोस्तों लेक्लांसी Cell के बारे में। क्या? लेक्लांसी Cell. तो इसका जो एनोड कार्बन का बना होता है और कैथोड जिंक का, ठीक। अब इसका इलेक्ट्रोड क्या होता है? वह N H four C L होता है, अमोनियम क्लोराइड, ठीक। और इसका ई एम एफ कितना होता है दोस्तों? वन पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक। और इसका यूज कहाँ किया जाता है? ये मैक्सिमम पूछा गया है कि लेक्लांसी Cell का यूज कहाँ किया जाता है। सभी एग्जाम में लगभग मैंने देखा है। तो जहाँ पे रुक रुक के कार्य करने की जरूरत हो, मतलब इंटरमिटेंट करंट, जहाँ रुक रुक के धारा की प्रयोग का जरूरत हो वहाँ पे, ठीक है ना, मतलब इंटरमिटेंट करंट का जहाँ जरूरत हो वहाँ पे यूज करते हैं। जैसे टेलीफोन लाइन में, इलेक्ट्रिक बेल में यूज करते हैं, टेलीग्राफी में, सिग्नलिंग में या फिर टॉर्च में। मैक्सिमम टेलीफोन, इलेक्ट्रिक बेल और इंटरमिटेंट करंट करके ऑप्शन में आता है, ठीक। देखिए अब ड्राई Cell की बात करते हैं, जिसे हम लोग जी, जिंक कार्बन Cell भी कहते हैं, ठीक है ना। ड्राई Cell है तो सब, लेकिन मैं पेपर में बस ये करके दिया है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे शो भी कर दिया है, यहाँ पे जिंक कार्बन Cell किसे कहते हैं, ठीक है ना। अब ड्राई Cell सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन इसी से पूछे जाते हैं, ठीक है ना। देखिए इसे हम लोग कार्बन जिंक कार्बन Cell भी कहते हैं और इसका जो एज होता है दोस्तों वह लिमिटेड होता है, ठीक है ना। और अगर हम लोग इसके इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करें तो इसका इलेक्ट्रोलाइट सेम होता है लेक्लांसी Cell की तरह, लेकिन इसका जो ये पेस्ट फॉर्म में होता है, ठीक। और इसके ईएमएफ के बारे में बात करें तो यह डेढ़ वोल्ट का होता है भी। और ये इसके एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो यह टार्च में यूज होता है, जहाँ पे एक एम्पियर तक की करंट की आवश्यकता हो उस टार्च में यूज होता है, और पोर्टेबल एप्लीकेशन वगैरह में भी यूज होता है, ठीक। देखिए बुनसेन Cell के बारे में बात करें तो यह भी कार्बन जिंक होता है, कार्बन एनोड होता है और कैथोड इसका जिंक होता है, ठीक है ना। और इसके इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करें तो इसमें dilute H N O three use होता है और इसका जो ई एम एफ होता है वह वन पॉइंट नाइन वोल्ट होता है और यह बहुत थोड़े समय के लिए, मतलब काम में जहाँ लिया जाए, शॉर्ट टाइम यूजेज के लिए अप्लाई होता है, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं जिंक क्लोराइड Cell के बारे में। इसे हम लोग हैवी ड्यूटी Cell भी कहते हैं। पूछा गया Cell क्वेश्चन है कि हैवी ड्यूटी Cell कौन सा होता है, तो जिंक क्लोराइड Cell जो होता है वह हैवी ड्यूटी Cell होता है, ठीक है ना। और इसके बारे में क्वेश्चन पूछा भी नहीं गया था और पता भी नहीं था मुझे, इस वजह से मैंने नहीं मेंशन किया यहाँ पे। और इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करें तो इसका इलेक्ट्रोलाइट सेम होता है, जो मतलब नाम से ही है, zinc chloride Z N C L four. और इसको जो ई एम एफ है वह डेढ़ वोल्ट की होती है यह भी, ठीक है ना। इसका यूज कहाँ कर सकते हैं, देखिए दोस्तों, जैसा नाम से इंप्लाई हो रहा है हैवी ड्यूटी Cell, तो इसका यूज कहाँ होगा, जहाँ मैक्सिमम करंट की आवश्यकता हो, वो भी लंबे समय तक के लिए, ठीक है ना। तो वहाँ पे, और किस टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे, ठीक। तो ये आप लोग ध्यान रखना है।
देखिए अब इससे भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया है जो अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, मरकरी Cell, जिसे हम लोग बटन Cell भी कहते हैं, ठीक। अब इसका जो एनोड होता है वह मर्क्यूरिक ऑक्साइड होता है, कैथोड जो होता है वह कंपोनेंट ऑफ जेड मतलब जिंक और मरकरी का कंपोनेंट होता है, यौगिक होता है, कंपाउंड होता है, ठीक। और देखिए इसके हम लोग अगर ईएमएफ के बारे में बात करें तो ये दो प्रकार के बैटरियों में आता है। तो एक होता है 1.35 वोल्ट का और दूसरा होता है 1.4 वोल्ट का। अभी ये दोनों क्या हैं हम अभी आपको बताएंगे, ठीक है ना। लेकिन अब देखिए इसके एप्लीकेशन के बारे में पहले जानते हैं। तो ये कहाँ यूज होता है, यह मैक्सिमम रिस्ट वॉचेज में, जो मतलब हाथ की घड़ियों वगैरह में यूज होता है, ठीक है ना, अलार्म सिस्टम में और टेस्टिंग डिवाइसेज में यूज होता है, ठीक। देखिए अब होता क्या है, हमने यहाँ पे वन मतलब दो ईएमएफ के बारे में बात किया है, ठीक है ना, दो वोल्टेज के बारे में। अब मरकरी Cell के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। देखिए होता क्या है कि यह दो प्रकार का होता है मरकरी Cell, ठीक है ना। पहला 1.35 जो वोल्ट का होता है वह साइंटिफिक और मेडिकल यूज में यूज किया जाता है, मैक्सिमम अप्लाई होता है। और दूसरा जो होता है 1.4 वोल्ट में यूज होता है, ठीक है ना, नॉर्मल कंज्यूमर Cell, जो हम लोग बटन की तरह जो Cell होता है, ठीक है ना, उसे भी हम लोग जैसे मतलब हाथ की घड़ी वगैरह में यूज करते हैं, देखा होगा, वो हम लोग 1.4 वोल्ट का होता है। और जो 1.35 वोल्ट का होता है वह साइंटिफिक और मेडिकल यूज में होता है, ठीक। ये पूछा गया है दोनों में डिफरेंस, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ये नहीं पूछा गया था, बस ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था कि साइंटिफिक और मेडिकल यूजेज में किस मतलब कितना वोल्टेज रेटिंग का हम लोग बटन Cell यूज करते हैं, तो ये होगा 1.35, ठीक है ना। देखिए अब इसमें एक पॉइंट है, बस जानकारी के लिए ध्यान रखना चाहिए आपको, मतलब जंग मतलब कोरोजन से बचाने के लिए Cell का जो कंटेनर होता है वह निकल पेंटेड स्टील का बनाया जाता है। इस Cell के बीच का जो इलेक्ट्रोड होता है वह निगेटिव होता है दोस्तों, ठीक। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होता है या निगेटिव होता है, क्योंकि Cell तो बटन की तरह है, अब वो अंदर मामला ले रहा है, ठीक। देखिए Primary cell से रिगार्डिंग जितना भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, मतलब पॉइंट थे जो एग्जाम वगैरह में आते हैं, उतना तो हमने यहाँ से यहाँ तक बता दिया आपको। अब हम लोग बात करते हैं Secondary cell के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है। Secondary cell है तीन ही प्रकार के, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग इसे ध्यान रखिएगा, ठीक। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लेड एसिड Cell के बारे में। तो लेड एसिड Cell के बारे में बात करते हैं तो इसका जो एनोड है वह लेड ऑक्साइड का होता है और जो कैथोड होता है वह प्योर लेड का बना होता है, ठीक। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये पूछा गया जाता है। और इसका जो इलेक्ट्रोलाइट होता है दोस्तों वह dilute H two S O four होता है और यह 27 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्योर वाटर में, मतलब शुद्ध जल में मिलाकर तैयार किया जाता है, ठीक है ना। ये टेम्परेचर नहीं पूछा गया है, ये प्योर वाटर पूछा गया है कि मतलब एच टू एस ओ फोर कितने डालेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड किसमें हम लोग डालेंगे, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए अब इसकी जो ईएमएफ होता है, अभी आप लोग ये यूज कीजिए, मतलब नीचे वाला भी छोड़िए, ठीक है ना। इसका जो ईएमएफ पर Cell होता है वह 2.2 वोल्ट होता है, ये एवरेज ईएमएफ है 2.2 वोल्ट, और ये मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा भी गया है, ठीक है ना। अगर हम लोग इसके एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो ये कहाँ पे यूज होता है वो देखते हैं। देखिए इमरजेंसी में जनरेटिंग स्टेशन वगैरह में यूज होता है, ठीक है ना। सेल्फ स्टार्टिंग के लिए मोटर वाहनों में यूज होता है, जैसे हमने अभी आपको बाइक का एग्जांपल दिया था, ठीक है ना। एच टी स्विच गियर में रिमोट कंट्रोल के लिए यूज होता है, टेलीफोन एक्सचेंज में यूज होता है, ट्रेन में लाइटिंग के लिए यूज होता है, पैक लोड को बूस्ट करने के लिए यूज होता है। दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा कि जो हम लोग घरों में जैसे हम लोगों का इन्वर्टर वगैरह होता है वह लेड एसिड Cell ही होता है, मतलब Cell से हम लोग Battery बनाते हैं तो लेड एसिड Battery उसमें यूज होता है, ठीक है ना। तो अब देखिए, अब इसके रिगार्डिंग जो क्वेश्चन है मैक्सिमम एग्जाम में पूछा गया है, होता क्या है कि देखिए लेड एसिड Cell के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो short circuit current is high due to low resistance, मतलब लेड एसिड Cell का जो शॉर्ट सर्किट करंट होता है वह ज़्यादा होता है। ज़्यादा क्यों होता है? लो इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से, ठीक है ना। तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा। और इसका जो एम्पियर आवर एफिशिएंसी होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, मतलब मैक्सिमम होता है 92% होता है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसका एम्पियर आवर एफिशिएंसी के बारे में बात करें तो वह 92% होता है और वाट आवर एफिशिएंसी की बात करें तो वह 75% होता है, ठीक। देखिए अब ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि फुली चार्ज कंडीशन में जो प्लेट है, इसके इलेक्ट्रोड हैं पॉजिटिव और निगेटिव, उनका कलर क्या होता है, ठीक है ना। तो देखिए फुली चार्ज कंडीशन में पॉजिटिव प्लेट का कलर जो आ, होता है दोस्तों वह डार्क ब्राउन होता है, जिसे हम लोग ग्रे भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो नहीं, ग्रे नीचे है, वो अलग है। तो पॉजिटिव प्लेट का जो कलर है दोस्तों वह डार्क ब्राउन होता है और निगेटिव प्लेट का कलर जो होता है वह ग्रे कलर का होता है, ठीक है ना। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए आगे बात करते हैं दूसरे Cell के बारे में आते हैं, Secondary cell में। तो ये तो हो गया पहला। हाँ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जो लेड एसिड Cell की चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग है, मतलब जो लाइफ टाइम है वह 1200 बार हम लोग इसे चार्ज कर सकते हैं और डिस्चार्ज कर सकते हैं, ठीक है ना। अधिकतर मैक्सिमम यूज्ड Cell जो है, अधिकतर यही लेड एसिड Cell, मतलब लेड एसिड Battery ही हम लोग यूज करते हैं, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला Cell कौन सा है? लेड एसिड Cell. और चार्जिंग डिस्चार्जिंग इसका 1200 बार है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। देखिए अब हम लोग बात करते हैं निकिल आयरन Cell की, ठीक है ना। ये दूसरा है निकिल आयरन Cell को दोस्तों हम लोग एडिशन Cell भी कहते हैं और इसका जो एनोड होता है वह एन आई ओ एच फोर होता है, ठीक है ना। और इसमें जो कैथोड होता है वह प्योर आयरन होता है, ठीक। और इसका जो इलेक्ट्रोलाइट है वह पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है। और इसके ई एम एफ के बारे में बात करें तो यह 1.2 वोल्ट होता है, ठीक। अब इसमें भी ध्यान देने वाली बात है क्या, देखिए इसमें शॉर्ट सर्किट करंट जो होता है वह लो होता है, ठीक है ना, क्योंकि इस निकिल आयरन Cell का जो रेजिस्टेंस होता है वह ज़्यादा होता है, ठीक।
तो यहाँ पे ध्यान देने, और यही लेड एसिड की, लेड एसिड Cell में हम बात करें शॉर्ट सर्किट करंट क्या होता है, वह ज़्यादा था, और निकिल आयरन Cell में शॉर्ट सर्किट करंट लो था, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस कम था, यहाँ पर रेजिस्टेंस ज़्यादा है। और देखिए एम्पियर आवर एफिशिएंसी के बारे में बात करें निकिल आयरन की तो वह अस्सी परसेंट होता है, और वाट आवर एफिशिएंसी की बात करें तो यह साठ परसेंट होता है, ठीक। देखिए अब अगला पॉइंट है कि internal resistance per cell of nickel iron cell is always greater than lead acid cell. हम लोग यहाँ देख ही रहे हैं, ठीक है ना, यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है, ज़्यादा है, और यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है, कम है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, कह रहा है कि internal resistance nickel iron cell का, ठीक है ना, जो रेजिस्टेंस होता है वह लेड एसिड Cell से ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे ज़्यादा दिख ही रहा है, तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा, ठीक। देखिए अब अगला पॉइंट क्या है जो हम लोग अगली Battery के बारे में पढ़ेंगे, वह है निकिल कैडमियम Cell, ठीक है ना। तो इसमें जो एनोड है वह, इसमें भी एनोड सेम ही यूज हुआ है, एन आई ओ एच फोर, ठीक है ना। और इसमें जो कैथोड दोस्तों यूज हुआ है वह कैडमियम यूज हुआ है, ठीक है ना। और इसके इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात करें तो वह है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, तो और इसका ई एम एफ के बारे में बात करें तो वह one point three three volt होता है। देखिए अगर हम इसके, अब हम लोग बात करेंगे इसके एप्लीकेशन के बारे में, तो यह फ्लोटिंग टाइप Battery में यूज होता है और लार्ज डीजल इंजन की Battery में यूज होता है, ये ठीक है ना, जैसे ट्रेन वगैरह में। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए अब यहाँ पे दो बातें ध्यान रखनी है कि जो देखिए निकिल कैडमियम Cell में का इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, ठीक है ना। तो कैडमियम को यूज करने की वजह से, जब हम लोग कैडमियम यूज करते हैं, कैडमियम के यूज करने की वजह से Cell का जो इंटरनल रेजिस्टेंस जो होता है दोस्तों वह कम हो जाता है, ठीक है ना। तो इसीलिए आप लोग यहाँ ध्यान रखिएगा कि internal resistance is less due to use of cadmium, ठीक। देखिए अब इसका जो सेफ्टी फैक्टर होता है वह सबसे ज़्यादा होता है, निकिल कैडमियम Cell का सेफ्टी फैक्टर मैक्सिमम होता है। और अगर हम लोग इसके एफिशिएंसी एम्पियर आवर एफिशिएंसी की बात करें तो यह पचहत्तर से अस्सी परसेंट होता है, और वाट आवर एफिशिएंसी की बात करें तो यह साठ से पैंसठ परसेंट होता है। तो दोस्तों ये जो चार्ट मैंने बनाया है, और हाँ एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इस पूरे मतलब जो Cell के बारे में है उसका ई एम एफ मैक्सिमम पूछा जाता है, ठीक। तो देखिए इसमें आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस दो तीन बार आप पढ़ेंगे खुद ही याद हो जाएगा। और ई एम एफ आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा और इलेक्ट्रोलाइट के बारे में, और कुछ भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने ये यहाँ पे जो एप्लीकेशन वगैरह बताया उसे ध्यान रखिएगा, और इधर जो आपको कुछ बातें बताई हमने यहाँ पे कि लेड एसिड Cell का और निकिल आयरन Cell का और निकिल कैडमियम Cell के बारे में यहाँ पे जो करंट वगैरह बारे में बताया, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। दोस्तों देखिए अब हम लोग अगले video में बात करेंगे जितना भी चीज़ें बची हुई हैं, ठीक है ना। तो आप लोग इतना जरूर याद करिएगा, और यकीन करें मैक्सिमम क्वेश्चन इसी से ही बनते हैं। आगे जो पढ़ाऊंगा तो बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, ठीक है ना, मैक्सिमम क्वेश्चन इस पहले ही video से बनते हैं। तो अगर आप लोगों को आज का video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को Like कीजिएगा, चैनल को Subscribe अगर नहीं किया गया हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करके बेल आइकन कहाँ से आ जाते हैं यार आप लोग, Subscribe कीजिएगा और दोस्तों अपने फ्रेंड को ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा जो इसमें कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, मतलब जितने भी प्रकार के Electrical Engineering JE के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनको ये चैनल को जरूर रिकमेंड करिएगा, Share कीजिएगा और Subscribe करने के लिए उनको भी कहिएगा। किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो बताइएगा, क्योंकि अब हम रेगुलर आ चुके हैं, ठीक है ना। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।